दोस्तों, अक्सर आपने भी देखा होगा कि जो हमारी ज़्यादातर हीरो की बाइक होती है, जैसे कि ये मेरे पास हीरो होंडा स्प्लेंडर प्लस है, तो अक्सर होता क्या है, देखिए ये बाइक जो है अभी नब्बे हज़ार प्लस किलोमीटर चल चुकी है। तो जैसे जैसे बाइक जो है कुछ पुरानी होती जाती है तो बाइक के जो है बॉडी पार्ट्स और इंजन पार्ट्स भी खींचने लगते हैं। तो ऐसे में अक्सर होता क्या है, देखिए मैं आपको इसकी प्रॉब्लम दिखा दूं। तो यहाँ पर देखिए, जब हम इसकी एक्सीलेटर को यहाँ पर खींचते हैं तो यहाँ पर अभी ये इसमें प्ले है, लेकिन कुछ बाइकों में आपने देखा होगा जैसे ही हम बाइक के एक्सीलेटर को जब खींचते हैं तो उसकी जो स्लाइड होती है वो ऊपर फंसी रह जाती है। तो यहाँ पर ये इनमें प्रॉब्लम आ जाती है, आपने देखा होगा। और ज़्यादातर ये जो प्रॉब्लम आती है तकरीबन हीरो होंडा या मतलब कि हीरो की जो बाइक होती है स्प्लेंडर वगैरह, या फिर जैसे कि C D Don, C D deluxe, Passion, इनके carburettor में ये प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ पर अक्सर होता क्या है, जैसे देखिए हम यहाँ पर बाइक को स्टार्ट करते हैं या कुछ थोड़ी बहुत हम एक्सीलेटर इसकी खींच देते हैं तो यहाँ पर ये इसकी एक्सीलेटर जो है यहाँ पर ये फंसी की फंसाई रह जाती है, तो इससे कुछ ना कुछ दुर्घटना हो जाती है। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको दिखा दूँ, ये बाइक के अंदर भी यही प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर ये बाइक जो है दोस्तों एक mechanic के पास से मेरे पास होकर आई है। अब वो इसलिए इस भाई ने जो है इसका इंजन कराया था, ठीक है। देखिए मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पर ये प्ले जब यहाँ पर इस तरह की हो जाती है तो यहाँ पर ये एक्सीलेटर जब इसमें फंस जाती है इसका स्लाइड, तो यहाँ पर एक्सीलेटर खींचने पर ये यहीं की यहीं रुक जाती है। तो इससे बाइक की जो है over race बहुत ज़्यादा हो जाती है। अब करता हूँ मेन पॉइंट की बात। तो यहाँ पर इस भाई की यही इसमें प्रॉब्लम है कि यहाँ पर इससे कुछ भी दुर्घटना हो सकती है। तो यहाँ पर एक mechanic ने जो है इसका इंजन किया था, तो इस कस्टमर ने बोला कि आप जो है इसके अंदर ये प्रॉब्लम है इसको ठीक कर दो। तो यहाँ पर ये प्रॉब्लम दोस्तों उस mechanic से ठीक नहीं हुई। तो वो mechanic बोलता है कि जो इसका carburettor होता है ये इसका ख़राब हो चुका है, इसके लिए जो है इसके carburettor को ही जो है चेंज करना पड़ेगा। तो देखिए मैंने इसके carburettor को यहाँ से जो है ओपन कर लिया है। तो यहाँ पर इसकी स्लाइड को मैं आपको चेक करा दूँ। तो यहाँ पर ये इसकी स्लाइड ये है कि यही फंसी रह जाती है, तो ये इनमें प्रॉब्लम होती है। तो अक्सर होता क्या है, अगर मान लो किसी mechanic से इसकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व नहीं होती तो वो mechanic क्या करता है, या ज़्यादातर mechanic करते होंगे, इसके अंदर या तो तीन या चार वार्सल इसके अंदर रख देते हैं, जैसे कि ये इसकी साइड है इसके ऊपर जहाँ पर ये कैप है, या इसके अंदर डबल स्प्रिंग जो है डाल देते हैं, जिससे होता क्या है इसका पिस्टन कुछ टाइट तो चलेगा, मतलब कि जो इसकी एक्सीलेटर होती है वो कुछ टाइट तो खींचेगी, लेकिन यहाँ पर ये जो है पिस्टन इतनी जल्दी नहीं फंसेगा। तो इसके अंदर जो है उस mechanic ने यही जुगाड़ किया हुआ था, इसके अंदर जो थी ये तीन वार्सल रखी हुई थी। तो यहाँ पर देखिए जब मैंने इसको खींचा ये काफ़ी यहाँ से जो है टाइट निकलती है, तो ये पिस्टन यहीं पर ये फंसा रह जाता है जो इसकी ये स्लाइड होती है। तो यहाँ पर देखिए जब ये भाई इससे परेशान हो चुका था तो भाई देखिए होता क्या है, मान लो अगर कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है, कुछ पार्ट घिस जाते हैं या वो मतलब कि जैसे रिपेयर भी हो जाते हैं, तो कुछ mechanic क्या करते हैं, मान लो उनको जो है रिपेयर करने की बजाय उसको जो है नया डाल देते हैं। अब नया तो भाई कोई भी डाल देगा, आप भी डाल दोगे, मैं भी डाल दूंगा, या कोई भी mechanic होगा वो भी नया डाल देगा। तो यहाँ पर बात आती है किसी भी चीज़ को रिपेयर करना। तो आज दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि जो ये इसकी स्लाइड होती है, यहाँ पर ये इसके अंदर फंसी रह जाती है, तो किस प्रकार से हमने इसको यहाँ से फ्री करना है। तो यहाँ पर देखिए, ये जो भाई जब परेशान हो चुका था तो मैंने इस पर एक ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ था इस carburettor के ऊपर। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो भाई इसी चीज़ के बारे में थोड़ी यूट्यूब पर जानकारी देख रहा था कि शायद ये इसके बारे में किसी ने जानकारी दी होगी, ये ठीक हो जाए। तो वो जो है दोस्तों इस वीडियो को देख रहा था, तो उसमें मेरा वीडियो आ चुका था। तो इस भाई ने जैसे ही उस वीडियो को देखा था और उसमें मैंने जो जानकारी दी थी कि इस प्रकार से हम जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, तो इस भाई ने जो है वीडियो देखकर उसी वक्त जो है डिसाइड कर लिया था कि मैंने जो है अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करवाने के लिए उस भाई के पास जाना होगा। तो इस भाई ने जो है मेरे को दो तीन बार कमेंट किया और इंस्टाग्राम पर मेरे को फॉलो करके मुझे वहाँ पर भी अपना ये प्रॉब्लम बताया। तो मैंने इस भाई को अपना नंबर दे दिया और अपना एड्रेस दे दिया। तो ये भाई जो है मेरे पास स्पेशल सत्तर किलोमीटर दूर से आया है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, होता क्या है, कुछ बाइकें ऐसी होती हैं जिनको जो है आप बहुत प्यार करते हैं, उनको बेचना नहीं चाहते, उनके अंदर काम करवाना चाहते हैं। लेकिन कुछ परिस्थितियाँ ऐसी होती हैं, मजबूरी होती है कि मान लो आपके पास इतना बजट नहीं होता कि हाँ आप जो है उसके अंदर नया सामान डलवा लो। तो यहाँ पर देखिए, चलिए अब ये मान लो सत्तर किलोमीटर दूर से मेरे पास आ चुका है। तो यहाँ पर उस mechanic ने जो है सब कुछ इसके अंदर ये प्रयास कर लिया था कि चलिए इसको हम ठीक कर देंगे। तो वो अलग बात है कि उस भाई से ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई। तो चलिए अब हमने इसको सॉल्व कैसे करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपने जो है इसके carburettor को यहाँ से ओपन कर लेना है और इसको जो देखिए उस mechanic ने साफ सफाई भी किया हुआ था पहले, मतलब कि अपनी तरफ से पूरा प्रयास कर लिया था। तो यहाँ पर अब आपने जो है इसको ओपन करके इसके जेट वगैरह को यहाँ से जो है ओपन कर लेना है ताकि इसके अंदर डस्ट न जाए। अब वो क्यों, मैं आपको आगे बताता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, ये जो यहाँ पर स्लाइड है, इसको जो है प्लास के द्वारा जो प्लायर होता है उसके द्वारा इसको थोड़ा यहाँ से दबाया था ताकि यहाँ पर जो है ये पिस्टन कुछ अंदर की तरफ दब जाए, जो स्लाइड है ये, और ये यहाँ पर ना फंसे। तो होता क्या है भाई, देखिए जैसे कुछ पार्ट्स ऐसे होते हैं मतलब कि टाइट होते हैं, तो उनको यहाँ पर जो है थोड़ा मतलब कि सेट करने के लिए थोड़ा रिपेयर तो करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए, ये जो जब स्लाइड मैंने इसके अंदर डाल दी तो यहाँ पर ये इसके अंदर ऐसे ही फंसी रह जाती है, ठीक है। तो ये इतनी जल्दी नहीं निकलती, तो यहीं से ये जो है प्रॉब्लम करती है, ज़्यादा एक्सेलेटर हो जाती है। तो यहाँ पर अब हमने इसकी प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करना है दोस्तों, इसके बारे में शायद ही किसी ने यूट्यूब पर बताया होगा, तो मैं सोच रहा था कि आपको इसके बारे में ज़रूर जानकारी दूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले आपने करना क्या है, आपके पास एक रेगमार्ग होना चाहिए, एक नॉर्मल और दूसरा पॉलिश वाला। तो यहाँ पर देखिए जो इसका ये राइट साइड वाला भाग होता है, जिस साइड में ये यहाँ पर छोटा सा एक आप पॉइंट देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो स्लाइड में कट लगा होता है वो इसी साइड में जो है चलता रहे, ठीक है, ताकि ये यहाँ पर स्लाइड जो है ना घूमे। तो आपने करना क्या है, जो हमारे पास ये रेग मार्ग होता है, आपने जो है इस Carburettor के ऊपर वाले हिस्से में जो है इसको इस टाइप से घिसाना है। देखिए जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, ताकि यहाँ पर जो है ये इस तरीके से घिस जाए। यहाँ पर होगा क्या, जो हमारा पिस्टन मतलब कि जो स्लाइड होती है यहाँ पर ये जो है टाइट चलती है, ताकि यहाँ पर ये ना फंसे। तो इसको हमें यहाँ से जो है फ्री करना है। तो आपने जो है इसको इसी तरीके से जो है थोड़ा, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस तरीके से आपने घिसा लेना है। तो आप जैसे जैसे थोड़ा थोड़ा इसको घिसाएंगे, थोड़ा आप इसको स्लाइड को चेक करते रहें, ठीक है। ठीक वैसे जैसे कि खराद वाले पिस्टन बोर करते वक्त उसको चेक करते रहते हैं, ठीक है। तो आपने इसको जो है इसी तरीके से घिसा लेना है, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर अभी देखिए जो हमारा ये स्लाइड है ये अभी भी जो है कुछ इसमें टाइट चल रहा है, मतलब कि यहाँ पर ऊपर ये फंस जाती है, ठीक है। तो अब ये पूरी तरह से नहीं घिसी, तो आप इसको दो चार बार ऐसे थोड़ा थोड़ा घिसाएंगे और इसको चेक करेंगे तो यहाँ से ये दोस्तों बिल्कुल फ्री हो जाएगी। आपने इतनी ज़्यादा भी नहीं इसको फ्री करना है, मतलब घिसाना है, जिससे यहाँ पर ये इसके अंदर काफ़ी प्ले हो जाए। तो इसको आप नॉर्मल जैसे कि आपका पहला पिस्टन होता है, आम पिस्टन होते हैं, जो स्लाइड होती है, इसको इसी तरीके से घिसा लेना है, ठीक है, ताकि यहाँ पर कोई इसमें कोई दिक्कत ना हो। तो मैं आपको एक बार इसको यहाँ से थोड़ा सेट कर लेता हूँ, आप भी दोस्तों इसी तरह से इसको सेट कर ले। जब दोस्तों आपको ये लगे कि ये थोड़ा घिस चुका है, ठीक हो चुका है, तो आपने यहाँ पर जो हमारे पास ये पॉलिश वाला रेग मार्ग होता है, इसको थोड़ा यहाँ से जो है थोड़ा इसके अंदर घिसा देना है, ठीक है, ताकि यहाँ पर जो है ये इसके अंदर बिल्कुल सफाई हो सके। तो जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो जैसे हमने पहले इसके अंदर दूसरा रेग मार्ग इस्तेमाल किया, अब ये पुलिस वाला इसके अंदर हम मार रहे हैं ताकि यहाँ पर ये पिस्टन बिल्कुल सही तरीके से काम करता रहे, ठीक है। तो मैंने इसको बिल्कुल यहाँ से ओके कर लिया है, अब मैं इसको चेक करता हूँ। तो दोस्तों अब हमारी जो है यहाँ पर ये स्लाइड बिल्कुल ओके इसके अंदर जा रही है, ये बिल्कुल भी नहीं फंस रही है। तो इस तरीके से आपने जो है इसको घिसा लेना है। तो चलिए पहले मैं carburettor को फिट कर लेता हूँ, इसके बाद आपको दिखाता हूँ इस बाइक को स्टार्ट करके और इसके carburettor की बाकी सेटिंग करके। तो दोस्तों ये जो मेरे पास बाइक है ये है हीरो होंडा स्प्लेंडर प्लस। तो यहाँ पर दोस्तों इनके अंदर प्रॉब्लम क्या आती है, जैसे कि आपको पता है कि ये जो मॉडल है तकरीबन ये 2010 मॉडल है। मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पर चेसिस नंबर देख सकते हैं, यहाँ पर दो हज़ार आप ये देख सकते हैं। तो ये इसे हमें पता लग जाता है कि कोई भी बाइक जो होती है वो यहाँ से हम पता लगा सकते हैं कि ये क्या मॉडल है। तो यहाँ पर दोस्तों जैसे कि ये बाइक जो है अभी मैं आपको दिखा दूँ, नब्बे हज़ार देखिए नौ सौ सतहत्तर पॉइंट कुछ किलोमीटर चल चुकी है। तो ये जो बाइक के अंदर प्रॉब्लम थी वो थी carburettor की। तो यहाँ पर इस भाई ने जो है इसका इंजन भी किसी mechanic से करवाया था, हालांकि इंजन में कोई इशू नहीं है, इंजन बिल्कुल ओके है, लेकिन यहाँ पर जो इसकी मेन प्रॉब्लम थी वो थी इसके carburettor को लेकर। तो carburettor के अंदर प्रॉब्लम क्या थी, जब भी दोस्तों मान लो इसके अंदर हम एक्सीलेटर देते थे तो ऐसे में कई बार होता क्या है, आपके पास भी ऐसे केस आए होंगे, आपने जरूर देखे होंगे कि ज़्यादा एक्सीलेटर देने पर होता क्या है, ये जो इसका यहाँ पर स्लाइड होता है, पिस्टन होता है carburettor के अंदर, तो ये जो है यहाँ पर ये फंस जाता है, जिसके चलते होता क्या है आपकी बाइक जो है बहुत ज़्यादा over race हो जाती है। तो ऐसे इसके चलते होता क्या है, कुछ ना कुछ दुर्घटना भी हो सकती है। तो यहाँ पर देखिए, चलिए नॉर्मल चलाने में तो कोई दिक्कत नहीं, नहीं है, लेकिन होता क्या है जब मान लो इसके अंदर हम ज़्यादा एक्सीलेटर दे देते हैं, मान लो ऐसे जैसे कि, तो ये जो है इसकी एक्सीलेटर यहीं की यहीं फंसी रह जाती है, जिसके चलते ये काफ़ी over race हो जाती है। तो ऐसे में दोस्तों ये इतनी जल्दी नीचे भी नहीं आता है, इसका जो यहाँ पर ये स्लाइड पिस्टन होता है, ठीक है, तो इसको यहाँ पर खोल के ही नीचे थोड़ा इसको पुश करना होता है। तो यहाँ पर दोस्तों ये इसके अंदर इतनी ज़्यादा क्रिटिकल प्रॉब्लम थी कि जिससे ये जो है भाई बहुत ज़्यादा परेशान हो चुका था। तो जिस mechanic से ये काम करवाता था कि वो इसको बोलता है कि आप इसको सही कर दो, लेकिन वो इसके अंदर जो है क्या जुगाड़ करता था, चलिए आप भी करते होंगे, मैं भी कर देता हूँ कभी कभार, कई बार टाइम नहीं होता है, तो यहाँ पर इसके अंदर मोटा स्प्रिंग डाल देते हैं या, या फिर तीन या चार इसके अंदर वार्सर रख देते हैं, जिसके चलते यहाँ से जो है ये थोड़ा स्प्रिंग हार्ड हो जाता है, यहाँ की जो स्लाइड वो ऊपर नहीं आ पाती प्रॉपर, जिसके चलते होता क्या है बाइक की स्पीड की लिमिट तो कम हो जाती है, लेकिन यहाँ पर ये जल्दी से फंसती नहीं। तो यहाँ पर ये इसका सॉल्यूशन है, लेकिन ये इसका परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है। तो यहाँ पर ये भाई जो है परेशान होकर देखिए, जब उस mechanic को इसने जवाब दे दिया था कि इसके अंदर ये carburettor ही जो है इसके अंदर चेंज होगा, तो, तो भाई हर किसी के पास इतना बजट नहीं होता है कि वो इसके अंदर नया carburettor डलवाए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए उस भाई ने जो है ए, मेरा वीडियो देखा और वीडियो देखने के बाद ये जो है उसने मेरे को ऐसी प्रॉब्लम बताई, क्योंकि मैंने जो है ऑलरेडी इस पर एक वीडियो पहले भी बनाया था कि इस तरह की अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो आप इसको किस तरीके से ठीक कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये भाई जो है स्पेशल मेरे पास जो है सत्तर किलोमीटर से स्पेशल आया है यहाँ पर, और ये जो है स्पेशल इसी के चलते यहाँ पर आया है। तो इसके अंदर जो प्रॉब्लम थी मैंने आपको दिखा दी, तो आपने इसको थोड़ा अंदर से घिस लेना है, रेक मार्क से थोड़ा थोड़ा इसके अंदर अच्छे से सफाई कर लेनी है, जिससे यहाँ पर जो है ये पिस्टन हमारा नया फंसे। तो दोस्तों यहाँ पर जो प्रॉब्लम थी वो मैंने आपको सॉल्व करके दिखा दी। तो ये अब देखिए यहाँ पर एक्सीलेटर बिल्कुल भी नहीं फंसती है। तो यहाँ पर ये भाई सिर्फ और सिर्फ मेरा वीडियो देख के आया है कि इसके अंदर ये प्रॉब्लम थी। तो देखिए दोस्तों आप अगर कोशिश नहीं करेंगे तो इसके अंदर प्रॉब्लम तो वैसे की वही रहेगी। देखिए हालांकि अभी देखिए मैंने जो है अभी अपने हाथ भी साफ नहीं किए हैं, तो यहाँ पर मैं काम ही कर रहा था इसका और मैंने ये प्रॉब्लम को सॉल्व करके आपको इसमें जानकारी देनी चाहिए। तो ये भाई तो देखिए दोस्तों बहुत ज़्यादा खुश हो चुका है मेरे इस काम से। तो ये बोलता है कि जब भी मैं इधर आऊँगा तो आपकी दुकान पर ज़रूर कुछ ना कुछ काम वगैरह करवा के ज़रूर जाया करूँगा। तो यहाँ पर देखिए कोई भी दोस्तों बाइक होती है, अगर आप अगर आपके carburettor के अंदर ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है तो आप इस तरीके से इसको ठीक कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको इसके अंदर ये प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन था वो करके दिखा दिया। तो अगर आपके पास कोई ऐसी बाइक आ जाती है तो आप इस तरीके से इसकी ये सेटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बाइक को स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। तो देखिए बाइक हमारी बिल्कुल ओके स्टार्ट हो रही है, यहाँ पर इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो ये एक छोटी सी प्रॉब्लम थी जो मैंने आपको इसमें सॉल्व करके दिखा दी। तो मैं बाइक को बंद कर लेता हूँ।
तो दोस्तों ये एक छोटी ही जानकारी थी जो आज मैंने आपको इस वीडियो में शेयर की। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर पहली बार हो भाई तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। साथ ही दोस्तों नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना। तो दोस्तों हम इसी तरह से आपके लिए नॉलेजफुल वाले प्रैक्टिकल वीडियो लेकर आते रहेंगे और उनमें आपको जानकारी देते रहेंगे। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं किसी नए इंटरेस्टिंग वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। आप सबका दिन शुभ रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।